Good morning student ECL SEPHALI private ITI के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। मैं Mukesh Sahu ECL Shephali private ITI electronics mechanic instructor. आज हम लोग सर्किट सिमुलेटर से कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन देखेंगे। तो आइए सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन है आप लोगों का, what are the usage of simulation software? कि सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का हम लोग प्रयोग कहाँ पे करते हैं? तो हम लोग जानते हैं सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर होता क्या है कि कोई भी सर्किट को डिजाइन करके एनालाइज करने के लिए हम लोग सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि design and test a circuit की कोई भी सर्किट को डिजाइन करके उसको टेस्ट करने का कंप्यूटर पे एक सॉफ्टवेयर के द्वारा यूज किया जाता है, उसी को हम लोग सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, how the active and passive component are added in circuit using simulated software. कि कोई भी हम लोग जब सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर सर्किट का प्रयोग कर रहे हैं तो वहाँ पे एक्टिव और पैसिव कंपोनेंट को कैसे ऐड करेंगे, तो उसके लिए आप लोग देखिए ऑप्शन क्या होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का कि clicking on the component group, कि वहाँ पे एक सर्किट सिमुलेटर में कंपोनेंट ग्रुप होगा, वहाँ पे आपको एक्टिव कंपोनेंट पैसिव कंपोनेंट सारे का डिजाइन मिल जाएगा। वहाँ पे आपको जिस जैसे हम लोग को डायोड चाहिए तो डायोड का कौन सा कैटेगरी है, I N four double zero seven चाहिए, कुछ और चाहिए, तो उसके हिसाब से हम लोग वहाँ पे चूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, which space is use to design circuit in schematic editor of a TINA software. कि ये देखिए ये टीना सॉफ्टवेयर यही है हम लोगों का सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर, इसका नाम है टीना सॉफ्टवेयर। तो क्या बोला है कि which space is use to design circuit in schematic editor of TINA software, कि टीना सॉफ्टवेयर में हम लोग कोई भी डायग्राम को एडिट कैसे करेंगे, तो उसको एडिट करने के लिए क्या करेंगे कि सर्किट वर्क स्पेस पे क्लिक करेंगे, तो वहाँ से हम लोग का सर्किट एडिट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, which is electronic simulated software, कि इसमें आप लोगों को चूज करना है कौन सा सिमुलेटेड का सॉफ्टवेयर है। तो हम लोग जानते हैं ऑटोकैड नहीं है, एम एस ऑफिस नहीं है, फोटोशॉप नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग का बच रहा है मेक स्पाइस। तो यही है हम लोगों का क्या सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर, जैसे टीना प्रो था उसी प्रकार से है मेक स्पाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, how the performance of the amplifier design using the simulated software stage, कि सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर का उपयोग करके डिजाइन किए गए एम्पलीफायर का प्रदर्शन परीक्षण कैसे किया जाता है। कि अगर मान के चलिए हम लोग एक एम्पलीफायर बनाते हैं तो उसका आउटपुट में कैसे मिल रहा है, इसको हम लोग चेक कैसे करेंगे। इसको चेक करने के लिए क्या किया जाता है, तो इसके लिए हम लोग वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट टेस्टिंग का प्रयोग किया जाता है। तो क्या हो जाएगा, using virtual instrument testing. Next question है आप लोगों का, Which software is use to simulated electronics circuit, तो वही वाला सेम क्वेश्चन है, बस इसमें आप लोगों का सॉफ्टवेयर का नाम चेंज हो गया। तो आप लोगों को चूज करना है, ऑटोकेड नहीं होता है, एम एस ऑफिस नहीं होता है, फोटोशॉप नहीं होता है, तो क्या हो जाएगा? मल्टी सिम। जो मल्टी सिम है ये भी हम लोगों का एक सॉफ्टवेयर है। कौन सा? तो सिमुलेट सॉफ्टवेयर है, ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, how the circuit schematic draw using the simulated software is test, कि कोई भी हम लोग सिमुलेटेड सॉफ्टवेयर का उपयोग करके सर्किट को योजनाबद्ध कैसे परीक्षण किया जाए, तो उसको हम लोग कैसे टेस्ट करेंगे। तो ये क्वेश्चन हम लोग का हो चुका था अभी। तो किससे टेस्ट करते हैं? तो ये हम लोग मल्टीमीटर से यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, what is the type of counter circuit, कि यहाँ पे एक काउंटर सर्किट का दिया हुआ है, पूछ रहा है कि ये कौन सा सर्किट है हम लोग का, तो ये कौन सा है? तो ये हम लोग का डिकेड काउंटर है। क्या है? Decade counter. नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, what is the maximum possible number of flip flop in decade counter, कि डिकेड काउंटर में हम लोग का फ्लिप फ्लॉप की मैक्सिमम संख्या कितनी होती है, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है? तो जानते हैं डिकेड काउंटर का फॉर्मूला क्या होता है? टू एन, टू की पावर एन, जहाँ पे एन इक्वल टू क्या हो जाएगा? Number of flip flop. Next question है आप लोगों का, what is the purpose of using IC चौहत्तर एल एस एक सौ नब्बे। तो ये एक आईसी है, इसका प्रयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं? तो इसका प्रयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं? तो ये अप डाउन काउंटर है, याद रखिएगा। कौन सा? तो आईसी चौहत्तर L S one nine zero, ये अप डाउन काउंटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, which IC is use for the function of four bit shift register, की फोर बिट शिफ्ट रजिस्टर के लिए कौन सा आईसी का प्रयोग करते हैं? तो कौन सा आईसी का प्रयोग करते हैं हम लोग? तो आईसी चौहत्तर पंचानबे का प्रयोग करते हैं। किसके लिए? तो चार बिट का शिफ्ट रजिस्टर के लिए। तो आज के क्वेश्चन इतना ही हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट सेशन में देखेंगे आगे का। Thank you so much.